नमस्कार, क्या आपकी फैक्ट्री वेस्ट फेसिंग है और आपका अपना मेन गेट साउथ वेस्ट के भाग में लगा हुआ है? तो आपके यहाँ जो आपकी मशीनें हैं वो बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस मांगती है, बार बार मेंटेनेंस मांगती है, आपका पैसा बेवजह खर्च होता रहता है। जो आपके यहाँ इनकम आती है वो दो दिन तो अच्छी होती है, तीन से चार दिन ख़राब होती है, यानी आपकी वर्किंग अच्छी नहीं आती। हर बार आपको अपने फैक्ट्री को चलाने के लिए नए नए customer, नए नए क्लाइंट ढूंढने पड़ते हैं। ऐसा क्यों होता है? जब भी जिस भी फैक्ट्री का साउथ वेस्ट के भाग में गेट लगता है, ऐसी फैक्ट्री के अंदर इस तरह की समस्याएं देखने को मिलती है। जो तरक्की होनी चाहिए वो तरक्की नहीं होती। पैसा आता है तो वो बेवजह गलत जगह या मेंटेनेंस में खर्च हो जाता है। जो माल आपका उधारी में जाता है उसकी पेमेंट कहीं ना कहीं किसी ना किसी क्लाइंट के थ्रू मर जाती है, जिसकी वजह से जो profit आपको मिलना चाहिए वो profit नहीं मिलता। ऐसे में आपको करना क्या है, जो आपका साउथ वेस्ट के भाग में गेट लगा हुआ है, इस गेट पर आपने वाइट कलर का या क्रीम कलर का पेंट कराना है। इसी के साथ जो आपका गेट के आगे रैंप बना हुआ है उसके ऊपर भी या तो वाइट कलर या क्रीम कलर का पेंट ही आपने कराना है। इसी के साथ जो दूसरा काम करना है, जो आपके गेट के पिलर बने हुए हैं, एक पिलर से लेके दूसरे पिलर तक गेट के नीचे आपने एक दहलीज बनानी है। अंदर से बाहर आते हुए भी ठोकर लगे और बाहर से अंदर की ओर जाते हुए भी ठोकर लगे, यानी एक इंच से डेढ़ इंच या दो इंच तक की जितना मार्जिन आपको लगता है उस मार्जिन के हिसाब से आपने एक दहलीज बनानी है। और जो वो दहलीज बनाए उसमें पानी जाने का रास्ता नहीं छोड़ना। बहुत बार करते क्या है, दहलीज तो बना देते हैं लेकिन उसमें कट कर देते हैं ताकि जो बारिश का पानी है या फर्श की धुलाई करते हैं तो वो पानी वहाँ से बाहर निकल जाए। ऐसा काम बिल्कुल भी नहीं करना, यानी एक पिलर से लेके दूसरे पिलर तक कंप्लीट सॉलिड दहलीज बनानी है। तीसरा काम आपने क्या करना है, जो आपका साउथ वेस्ट का पिलर है, दीवार में और गेट, जहाँ गेट शुरू होता है, जहाँ गेट का पिलर है, यहाँ पर आपको कुछ मार्जिन जरूर मिलेगा। वो नौ इंच का भी हो सकता है, बारह इंच का भी हो सकता है और एक से डेढ़ फीट का भी हो सकता है। जितना मार्जिन है उसमें आपने दीवार के साथ साथ पाँच फुट, छः फुट, सात फुट या आठ फुट तक का एरिया ठोस करना है, या यहाँ पर आपने पाँच सात सौ ईंटें मंगाकर रखनी है। ध्यान रखना है ईंटें जो रखें तो वो आपकी गेट के आगे ना आए, यानी जो आपका कॉलम है कॉलम के अंदर अंदर के हिस्से में ही वो ईंटें रहे। अगर आप ईंटें नहीं रख सकते तो आप यहाँ पर बड़े भारी वजन के गमले भी रख सकते हैं। गमलों में मिट्टी भर के बिना पौधा लगाए वो आप यहाँ पर साउथ वेस्ट के भाग में रखेंगे तो भी आपके यहाँ फ़ायदा मिल जाएगा। मेरे हिसाब से जो आपकी अपनी फैक्ट्री है उसमें 20 से 30 परसेंट का profit सिर्फ गेट के नीचे दहलीज लगाने से, गेट पे पेंट करने से, ईंटों का प्लेटफॉर्म बनाने से या ईंटें लगाने से या गमले लगाने से, सिर्फ ये काम करने से ही आपको बेनिफिट मिल जाएगा। इसी के साथ मैं आपको एक पॉइंट और बताता हूँ, जो आपकी वेस्ट फेसिंग फैक्ट्री है उसमें नॉर्थ वेस्ट कोने से लेके साउथ वेस्ट कोने तक फ्रंट की दीवार को अं, अंदर के हिस्से से और बाहर के हिस्से से दोनों तरफ से आपने इसको वाइट कलर कराना है। जब आप इसको वाइट कराएं तो इसमें ना तो वायलेट कलर डालना है और ना ही इसके अंदर नील डालना है। जैसा प्योर वाइट कलर बाहर से बन के आया है, कंपनी की तरफ से बन के आया है, वही प्योर वाइट कलर आपने वेस्ट की दीवार पर फ्रंट और इनसाइड अंदर के भाग में करानी है। सिर्फ आप ये काम कर लीजिए, आपके यहाँ बेनिफिट ज़रूर आ जाएगा। आपको मेरा ये प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।